Tulsi कैसी है किडनी के लिए? हिंदू धर्म में तुलसी लगभग सभी घरों में होती है, क्योंकि तुलसी हिंदू धर्म की आस्था से जुड़ी है। मान्यता है कि भगवान विष्णु को बिना तुलसी के भोग नहीं लगाया जाता, क्योंकि भगवान विष्णु बिना तुलसी वाला भोग स्वीकार ही नहीं करते। खैर, ये बात हुई हिंदू धर्म की आस्था की, लेकिन क्या आप जानते हैं तुलसी सिर्फ आस्था ही नहीं बल्कि आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में भी मदद करती है। लेकिन कैसे, चलिए जानते हैं। आज हम आपको बताएंगे तुलसी किडनी को कैसे स्वस्थ रखती है, साथ ही जानेंगे तुलसी के कुछ फायदों के बारे में। अपने विषय पर आगे बात करेंगे, लेकिन जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए जानते हैं तुलसी के कुछ फायदों के बारे में। Ayurveda में तुलसी के पौधे के हर भाग को स्वास्थ्य के लिहाज से फायदेमंद बताया गया है। तुलसी की पत्ती ही नहीं बल्कि तुलसी का तना और इसके बीज भी काफी फायदेमंद होते हैं। तुलसी का सेवन आपकी किडनी को स्वस्थ रखने में अहम भूमिका रखता है, क्योंकि तुलसी में कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपको उन सभी परेशानियों से दूर रखते हैं जो आपकी किडनी को डैमेज कर सकती हैं। तुलसी का सेवन आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने में मदद करता है। तुलसी में इम्यूनो मॉड्यूलेटरी के गुण पाए जाते हैं जो इम्यून सिस्टम की कार्यप्रणाली को बेहतर बनाने में मदद करते हैं, जिससे आप शरीर में होने वाली कई बीमारियों से दूर रहते हैं। तुलसी का सेवन आपको अस्थमा जैसे रोग से भी बचाता है। इसके साथ ही इसका सेवन आपको सर्दी, जुकाम, बुखार जैसी समस्याओं से भी आराम देता है। इसके लिए आप तुलसी के पत्ते का सेवन कर सकते हैं या फिर आप तुलसी का पानी भी पी सकते हैं। अगर आप नियमित रूप से तुलसी को अपनी डाइट में शामिल कर लेते हैं तो तुलसी आपके हार्ट को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करती है। तुलसी का सेवन आपके ब्लड को साफ रखता है, जिससे आपका ब्लड प्रेशर सामान्य बना रहता है और जब आपका ब्लड प्रेशर सामान्य रहता है तो इससे आपको हार्ट से जुड़ी कोई भी दिक्कत नहीं होती। साफ ब्लड आपकी किडनी को भी ठीक रखता है, तो ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि तुलसी का सेवन किडनी को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिनकी किडनी में खराबी है उन्हें तुलसी का सेवन वर्जित होता है, क्योंकि तुलसी में कई ऐसे मिनरल्स पाए जाते हैं जो आपकी डैमेज किडनी को और ज्यादा खराब कर सकते हैं। इसलिए किडनी के मरीज तुलसी का सेवन नहीं कर सकते और जो स्वस्थ इंसान है वो भी सिर्फ तुलसी के तीन से चार पत्ते ही खाएं। तुलसी के रस में रेडियो प्रोटेक्टिव के गुण मौजूद होते हैं जो आपके शरीर में कैंसर सेल्स को बढ़ने नहीं देते, जिसके कारण आप इस गंभीर बीमारी से दूर रहते हैं। इसके साथ ही तुलसी में पाए जाने वाले एंटी डायबिटिक गुण आपके ब्लड में शुगर के स्तर को कम करते हैं, जिससे आप डायबिटीज के शिकार नहीं होते और जब आपके ब्लड में शुगर का स्तर कम होता है तो आपकी किडनी भी स्वस्थ रहती है। तुलसी में मौजूद एक खास तरह का एसिड होता है जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं जो शरीर में होने वाली सूजन को कम करने में मदद करते हैं। तुलसी के सेवन से आप कई इन्फ्लेमेटरी डिजीज जैसे एलर्जी, अस्थमा, टिश्यू में सूजन, इन सभी से बचे रहते हैं। इसके साथ ही तुलसी सर दर्द, गले की खराश और खांसी जैसी परेशानी को भी दूर करता है। Tulsi में मौजूद एक खास तरह का एसिड होता है जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं जो शरीर में होने वाली सूजन को कम करने में मदद करते हैं। अगर आप नियमित रूप से Tulsi का सेवन करते हैं तो ये आपके ब्लड वेसल्स को अंदर से साफ रखता है, जिससे आप kidney, heart, high blood pressure और त्वचा से जुड़ी सभी समस्याओं से दूर रहते हैं। Tulsi का सेवन आपको बाल झड़ने की दिक्कत से भी बचाता है और आपको त्वचा में होने वाली समस्याओं से भी आपको दूर रखता है। अपने जीवन में Tulsi के अलावा आप योग और Ayurveda को शामिल करते हैं तो यह किडनी की सभी समस्याओं से दूर करने में आपकी मदद करता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Ayurveda का इलाज पूरी तरह प्राकृतिक है, जिसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होता। Ayurveda एक प्राकृतिक इलाज है जिसमें जड़ी बूटियों की मदद से उपचार किया जाता है। अगर आप किडनी की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप कर्मायुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मायुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको किडनी से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है। कर्मायुर्वेदा में आपको बेहतर डाइट की जानकारी भी दी जाती है, क्योंकि यहाँ आपको कुशल डाइटिशियन मिलेंगे जो आपको आपकी डाइट से रिलेटेड सभी जरूरी जानकारी देते हैं। अगर आप Dialysis और किडनी ट्रांसप्लांट जैसी समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मायुर्वेदा उपचार केंद्र से संपर्क कर सकते हैं। किसी भी वक्त हमें कॉल कर हमसे संपर्क कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट से सलाह ले सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक करें, साथ ही इस जरूरी जानकारी को शेयर करना ना भूलें। वीडियो से जुड़ा कोई भी सवाल या सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताएं। धन्यवाद।